वाइट छोले बनाने के लिए सबसे पहले हम कड़ाई में थोड़ा सा ओल डालेंगे तब ओल गरम हो चुका है इसमें मैं यहापर जीरा डालने वाली हूँ जीरा जैसे ही होने लग जाए हलका सा ब्राउन तीन मीडियम साइज के मैंने यहापर प्याज लिये हैं इसमें मैंने थोड़ा सा दिन डाल कर सबको एक साथ पीस लिया है जब तक प्याज हमारा ब्राउन ना हो जाए इसको इसी तरह से मीडियम गैस पर हिलाते रहेंगे बीच बीच में अब आप देख सकते हैं जो प्याज का मसाला हलका ब्राउन हो चुका है और इसमें मैंने जो धन्या की पत्ती मिक्स की है वो आप्शनल है अगर आप नहीं चाहते तो सिरफ तीन मीडियम साइज की प्याज लेकर मसाला पीस सकते हैं अब मैं इसमें यहां पर मैं दो चम्मच अद्रफ लैसम जो छोटा चोटा हुआ है वो प्याज की साथ मिक्स कर रहे हूं इसको हम 2-3 मिनाट ऐसे ही बूनेंगे 2-3 मिनाट होने के बाद हम इसमें मसाले मिक्स करेंगे जब प्याज ब्राउन होने लग जाएगा उसकी पर आना शुरू हो जाता है. अब यहाँ पर आदा चम्मच हल्दी पॉडर, दो चम्मच धन्या पॉडर, नमक स्वादा नुशार, मैंने यहाँ पर एक चम्मच करीब नमक लिया है. आदा चम्मच लाल मर्च पाओडर, आदा चम्मच देगी मर्च पाओडर. तब को 15-20 मिनट के लिए ऐसे ठख देंगे और बीच बीच में हिलाते रहेंगे अब आप यह देख सकते हैं कि मसाला तयार हो चुका है कलर भी इसका बदल चुका है अब यहां पर मैंने यह उबले हुए छोड़े रखे हुए हैं मैंने यह वाली कटोरी का साइज लिया है 1.5 कटोर उए प्रमाच परव्णिं ग्रेवी यह अच्छा घड़ा लुक देता इसा टेस अच्छा आता है किस तरीकिस एसको दबा देंगे ग्रेवी में इसे एच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए 5-10 मिनट हम इसको अच्छे से इसी के अंदर मिक्स करेंगी इस तरह please focus time रिडियम ही रखेंगे जब तक यह हमारा मसाला हो रहा इस तरीके से तब तक हम इसमें चाय की पती का पानी तयार करते हैं डालने के लिए चाय की पती का पानी बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक ग्लास पानी डाल रहे हूं और जब यह उबलेगा तब हम इसमें चाय की पती म कि मसाला भी तयार हो जाएगा इन छोलो को आप पूरी के साथ भटूरों के साथ किसी की साथ भी खा सकते हैं और अगर आपको लगए कि मसाला ज़्चा ठीक हो चुका है चिपक रहा है तो उसमें हल्का साम पानी डालेंगे इस तरीके से बीच में इसको दबाते रहेंगे दो चम्माच चाय की पत्ती लिए आप कोई भी चाय की पत्ती का यूज़ कर सकते हैं इसको हम दो से तीन मिनट अच्छे से उबा लेंगे अब हम इसमें उबले हुए छोले मिक्स कर देंगे अभी हम इसमें और पानी नहीं मिलाएंगे क्योंकि चाय की पत्ती का पानी भी हम इसमें मिक्स करेंगे अब गैस को बन कर देंगे और चाय की पत्ती का पानी हम छोलो में मिलाएंगे चाई की पत्ती का पानी छोलो में इसलिए में लाया जाता है कि छोलो को काला रंग देने के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे आप देख सकते हैं छोलो का रंग काला हो चुका है अब 10-15 मिनट हम मीडियम गैस पर इसको अच्छे से ड्राइ होने देंगे अब आप यह देख सकते हैं 10-15 मिनट के बाद छोले बनकर अर्मोस्त तयार हो चुके हैं ग्रेवी अच्छे से मिक्स हो चुकी है लास्ट में अब इसमें आदा चम्मच गरम मसाला थोड़ा सा धनिया अब हम इसका लास प्लेटिंग का तड़का तयार करते हैं आदा चम्मच गी छोले हो चुके हैं अब मैं इसको गैस को बन कर रही हूं तड़के से पहले हम छोले समेक बॉल में निकाल लेंगे आप देख सकते हैं कि चाय की पत्ती की पानी की वज़े से इसका कलर कितना अच्छा आ गया है अभी गी गरम हो चुका है यह मैंने अद्रक को बिलकुल पतला-पतला काटा हुआ है दो हरी मिर्च इसको हमें बहुत ज्यादा फ्राइ नहीं करना है एक मिनट बहुत है अब यह मैं इसमेहाल निसका सा लाल मृच का पाउडर थोड़ा सा ज्यादा नहीं थोड़ा सा सब को अच्छे से मिक्स कर देंगे और यह हमारा चोले का तड उपर से बारीक बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ये हमारे छोले बनकर तैयार हो चुके हैं हुआ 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 या कर दो कर दो कर दो कर दो